हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों हरियाणा रोडवेज में ड्राइवर और कंडक्टर की भर्ती निकल चुकी है। दोस्तों आपने शायद न्यूज़ सुन भी ली होगी, आपने देख भी लिया होगा, लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं हुआ कि फॉर्म भरने कैसे हैं। तो दोस्तों यदि आप जानना चाहते हैं कि फॉर्म कैसे भरे जाएगा तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। दोस्तों यदि आपने अभी तक Unacademy ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो इस ऐप को अभी डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों ये है इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग ऐप जो आपको आपकी job की तैयारी के लिए वीडियो प्रोवाइड कराता है। दोस्तों यहाँ पर मैं एक एजुकेटर हूँ, हर रोज़ करंट अफेयर की वीडियो लेके आता हूँ। तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इस ऐप को डाउनलोड करने का, तो आप उस लिंक से इस ऐप को अभी डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद मुझे फॉलो कर लीजिए। दोस्तों अब बात करते हैं हम हरियाणा रोडवेज में जो ड्राइवर और कंडक्टर की भर्ती निकली है उसके बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हैं पद का नाम है परिचालक, पदों की संख्या नौ सौ पाँच है, योग्यता दसवीं है, आयु सीमा इक्कीस से बयालीस साल का कोई भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। इसमें एक्सपीरियंस मांग रखा है दोस्तों, दस साल पुराना आपका लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है, और साथ में आपका अनुभव भी जरूरी है। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो है पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह शाम पाँच बजे तक, ठीक है। दूसरी जो पोस्ट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, पद का नाम है चालक, पदों की संख्या है पाँच सौ चार, योग्यता मैट्रिक, अनुभव इसमें मांगा गया है आपका तीन वर्ष का, और आपके पास हैवी व्हीकल ड्राइवर का लाइसेंस होना चाहिए। जो जल सेना में, थल सेना में और वायु सेना में काम कर चुके हैं चालक के पद पे, उनको यहाँ पे वरीयता दी जाएगी, यानी कि उनको ज़्यादा लिया जाएगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा विचार किया जाएगा उस पर। उसके बाद दोस्तों आगे हम नीचे बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट है उनसे चालक दक्षता भी करवाई जाएगी, ठीक है, गाड़ी चलवा। यहाँ पे शर्तें हैं कुछ, तीन माह के लिए अनुबंध होगा, ठीक है, उसके बाद बिना बताए आपको हटा सकते हैं, ठीक है, तीन माह से ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, यदि सरकार को जरूरत पड़ी तो आपको आगे रखा जा सकता है। उसके बाद आवेदक स्वयं सत्यापित दस्तावेज ही लगाएं। दोस्तों आपका जो फॉर्म है वो ऑफलाइन भरना आपने, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म नहीं आपका इस पोस्ट के लिए। एक आवेदक एक पद के लिए ही आवेदन कर सकता है, ठीक है, या तो आप कंडक्टर के लिए कर सकते हो या आप ड्राइवर के लिए कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ रेगुलर होने का दावा नहीं कर सकता है कोई भी कैंडिडेट, कभी तीन महीने काम करके नौकरी करके बोले कि मुझे रेगुलर किया जाए, ठीक है। आवेदक लिफाफे पर स्पष्ट नाम लिखें।
तो दोस्तों इसमें आपको समझ में आ गया होगा, ऑफलाइन फार्म है, आपको डॉक्यूमेंट सेंड करने हैं फार्म भर के, ठीक है। जो आवेदन है आपका वो इस वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी तक दोस्तों ये अभी तक साइट पे नहीं डाला गया है कि ये फार्म आपको भर के भेजना है, क्योंकि ये ऑफिशियल अभी तक नहीं आया है। ये भी कोई और साइट से आपको बता रहा हूँ पूरी डिटेल, ठीक है। लेकिन आपको यदि फार्म निकलते हैं तो ऑफलाइन आपको भेजने हैं सारे डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों मैंने अभी कुछ देर पहले हिसार जो जनरल मैनेजर है, जी एम है रोडवेज का, उससे बात की थी, तो उनसे तो वो आपको एक बार रिकॉर्डिंग सुना चाहता हूँ कि मेरी उनसे क्या बात हुई थी।
अपने हिसार में।
हेलो,
हेलो सर जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर ये भर्ती का प्रोसेस चल रहा है अपने हिसार में?
नहीं चल रहा जी, नहीं चल रहा, कहीं भी नहीं चल रहा।
अच्छा, जो अभी अखबार में आई है और भी बता रहे हैं।
अखबार में आई है जी, कोई ऐसे भर्ती नहीं होती, कोई प्रोसेस होगा, कोई फार्म निकलेगा सरकार का, कोई टाइम लिमिट होगी, ऐसे कुछ नहीं होता जी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल हिसाब किताब की तो वैसे फैला रखे हैं।
नहीं है जी कोई। हाँ, अफवाह है, उन दूसरों को भी समझाओ, आप भी समझो, अभी कुछ नहीं।
अच्छा, आ, आप खूबीराम जी बोल रहे हो जी?
स्टेनो बोल रहा हूँ मैं जी हिसार का।
अच्छा अच्छा, चलो ठीक है जी, धन्यवाद जी।
हाँ जी।
ओके।
तो दोस्तों मेरी अभी ये बात हुई थी वहाँ पे, ठीक है, हिसार जी एम से, क्योंकि कई कैंडिडेट बोल रहे थे कि हिसार जी एम के पास भी कई बच्चों के जो डॉक्यूमेंट आए हुए हैं और वहाँ पे पाँच सौ बच्चे बैठे हैं। तो इसी बारे में मैंने सोचा वहाँ से एक बार कन्फर्म कन्फर्म कर लेता हूँ। मैंने जो पंचकूला ऑफिस है हरियाणा रोडवेज का, वहाँ भी बात की थी, लेकिन कोई संतुष्टिपूर्ण वहाँ पे जवाब नहीं मिला। वहाँ भी ऐसा ही जवाब दिया गया कि अभी ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं है दोस्तों। लेकिन आपको बताना ज़रूरी था क्योंकि आप बाद में बोलते कि आपने बताया नहीं कि वैकेंसी निकली थी, ठीक है। लेकिन अभी तक फार्म स्टार्ट नहीं हुए हैं, ना ही हरियाणा रोडवेज की साइट पे अभी कोई ऐसा नोटिस आया है, ना ही वहाँ पे कोई फार्म निकलने का बताया गया, ना ही वहाँ पे कोई ऑफलाइन फार्म डाउनलोड करने का ऑप्शन है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आपने ये वीडियो अब तक यहाँ तक देख चुके हैं तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों इस दोस्त वीडियो को आप सभी ग्रुप में सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि सभी को सच्चाई का पता चल सके कि सच क्या है और झूठ क्या है, ठीक है। और दोस्तों हरियाणा में प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है जिसमें आप भाग ले सकते हैं। आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबरों पर कॉल करके आप पूरी डिटेल ले सकते हैं। धन्यवाद।